ऐसी प्रॉब्लम है जिसका सामना हर दूसरे व्यक्ति को करना पड़ता है पर लोग तब तक इस पर ध्यान नहीं देते जब तक छालों की वज़े से उनका खाना पीना मुश्किल हो जाए अक्सर लोग इसे मामली प्रॉब्लम समझ कर नजर अंदाज कर देते हैं उन्हें इस बात का जरा भी अंदाजन नहीं होता है अगर इसका समय रहते इलाज ना किया गया तो ये सीरिस प्रॉब्लम जैसे की कैंसर भी बन सकती है इसलिए स्टार्टिंग में ही इसका ट्रीटमेंट करा लेना चाहिए अकसर जीव, गालों के भीतरी हिस्से, तालू, होठों के आसपास और गले में इसके लक्षन दिखते हैं माउस अलसर के लक्षन है, खाते पीते वक्त बहुत तेज दर्द होना, चिरचिड़ा पंसा फिल होना, हमेशा थकान मैसूस होना और मुँ में गाव की लालिमा का नजर आना ज्यादा मिर्च मसालों का सेवन इसका सबसे बड़ा कारान है क्योंकि अगर डाजिशन ठीक से नहीं होगा, तो मुँ में चाले हो सकते हैं कई भार खाते से में दाटों की बीच जीव या गाल का हिस्सा आ जाता है जिसी वज़े से छाले हो जाते हैं ऐसे छाले आमत्वर पर मुँग की लार से खुद ही ठीक हो जाते हैं इसके अलावा तंबाकू, पान मसाला और स्मोकिंग भी मूँ के छालू का कारण बनते हैं अगर छाले कैंसर में बदल जाएं तो शुरू शुरू में उनमें कोई दर्द नहीं होता है लेकिन बाद में थूक के साथ खून भी आना शुरू हो सकता है इसलिए छालो का तुरंट ट्रीटमेंट करा लेना चाहिए इसे ठीक करने के लिए सबसे पहले आप अपना पेट साफ करें इसके लिए आप इसब गोल या कॉंस्टिप्रेशन की कोई दवाई ले सकते हैं और छालो में तुरंट रहत पाने के लिए आप माउस जल का यूज कर सकते हैं आज मैं आपको ओरासोर माउस जल के बार में सब कुछ बता रहा हूँ ये कितनी देर में अपना असर दिखाती है ये काम कैसे करती है इसका कोई साइड इफेक्ट तो नहीं है और सबसे जरूरी इसे लगाने का सब्सक्राइब करें इन्फो अब यूट्यूब चैनल लाइक करें फेस्बूक पेज और डाउनलोड करें इन्फो अब अब अपने हेल्थ से लेटेर सभी जानकारी के लिए तो ये है ओरासोर माउस अलसर रिलीफ जेल इसे विंग्स बायो टेक लिमिटेड कंपनी दोवारा बनाये गया है इसकी पैकिंग ट्यूफ फॉर्म की है एक बारा ग्राम का जेल है और दूसर दस ग्राम का इसकी कीमत 64 रुपे है ये आपको किसी भी कैमे शॉप पर या ऑनलाइन कहीं भी इसली मिल जाएगी आपको इसे खरीदने के लिए किसी भी डॉक्टर के परची की ज़रूरत नहीं है इसके अंदर कोलिन सैलिसाइलेट, लेगनोकेन, बेंजाइल कोनियम क्लोराइड, ग्लिसरीन और स्पीयर मिंट एविलेबल है इसलिए तुरंद मुह के छालो में आराम देता है ये सीवियर पिन और इरिटेशन को दो मिनिट में कम कर देता है ये माउथ अलसर, टंग अलसर, गालों के अंदर का अलसर, मसूडों में अलसर, मुह के अंदर के उपरी भाग में अलसर और गम पेन में बहुत हेलफुल है इसके अंदर सौफ भी मिला होता है, जिसकी वज़र से मुह का टेस्ट और ठंडक दोनों बनी रहती है इस जल के अंदर ऐसा कुछ भी नहीं मिला हुआ है जिससे आपको कोई साइड इफेक्ट हो मतलब ये आपके लिए बिल्कुल सेफ है छाले होने के दौरान आपको कुछ बातों का जरूर ध्यान रखना चाहिए जैसे कि जादा से जादा पानी पिए मसालेदार, गरम और ऐसेडिक खाने को जितना हो सके अवाइड करें अपने दातों का हाईजिन मेंटेन रखें और अगर छाले लंबे समझ तक रहते हैं तो आप अपने डॉक्टर की सला लें हो सकता है कि कोई और प्रॉब्लम हो तो चलिए अब जानते हैं कि इस जल का इस्तेमाल कैसे किया जाए सबसे पहले आप अपने हाथ को अच्छे से धोएं, सुखा लें उसके बाद ओरा सोर जल को अपने फिंगर टिप पर लें और अफेक्टेड एरिया पे अच्छे से लगा लें कोशिश करेगी अफेक्टेड एरिया के आसपास भी लगाएं आप इसे दिन में तीन से चार बार लगा सकते हैं आपको इसका असर पहले दिन से ही दिखने लग जाएगा ओरा सोर जल लगाने के बाद दो से तीन मिनट तक ना कुछ खाएं ना कुछ पीएं इस जल की एक और अच्छी बात ये है कि अगर गलती से थोड़ा बहुत मुह के अंदर भी चला जाए तो घबरान की कोई जरुवत नहीं है ये आपको नुकसान नहीं पहुँचाएगी तो ये था ओरा सोर माउस जल के बार में सब कुछ उमीद है आपको ये जानकारी helpful लगी हो वीडियो पसंद आई हो तो आप इसे like करें और बने रहे info अपके साथ अपने health related सभी जानकारी के लिए